नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए आज आप सभी के लिए मैं लेके आया हूं उत्तराखंड से संबंधित नए क्वेश्चनों की सीरीज। तो देखिए इससे पहले भी काफ़ी सीरीज अपलोड करी जा चुकी है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो देखिए ये जो आज आपके सामने वीडियो आई है ये इसका पार्ट 29 है, ठीक है, पार्ट 29 है। इससे पहले भी काफ़ी वीडियोज़ अपलोड कर करी जा चुकी हैं जिसमें उत्तराखंड के नए क्वेश्चन समझाए गए हैं आप सभी लोगों को। तो देखिए हाल ही में आपका Kanisht sahayak हाई कोर्ट का रिजल्ट आउट हुआ है जिसमें आपके दो सौ अट्ठासी पद जो थे वो थे आपके Kanisht sahayak के। तो जिन लोगों का हो गया है उनको बहुत बहुत अग्रिम बधाइयाँ आप सभी लोगों को टाइपिंग के लिए। और जिन लोगों का नहीं हुआ है वो लोगों को निराश नहीं होना है। Kanisht sahayak की सात सौ उनपचास के अराउंड यहाँ पे वैकेंसीज फिर से निकली हुई हैं, जिसका जो पेपर है वो सितंबर में शेड्यूल्ड है। तो आप सभी लोग उसकी तैयारी पे लग जाइए। आप हमारे यूट्यूब चैनल से भी तैयारी कर सकते हैं। आप सभी लोगों को यहाँ पे देखिए जितने भी उत्तराखंड से संबंधित नए क्वेश्चन डाले हैं उनके लिए भी प्लेलिस्ट बनाई जा चुकी है हमारे Study with Aim चैनल पे। यह है आपका uttarakhand new questions पे जाके आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको कोई कंफ्यूजन होता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बगल में बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो हम जो डालते हैं उसका जो नोटिफिकेशन है आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। तो देखिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, लोहसर व सुरगैन त्योहार किस उपजाति के द्वारा बनाया जाता है? तो ठीक है, तो यह जाति है आपकी जाड़ जाति, ठीक है, जाड़ जाति के द्वारा ही आपका लोहसर और सुरगैन त्योहार बनाया जाता है। ये जाड़ उपजाति है, ठीक है। यहाँ पे तो देखिए अब मैं जाड़ बोलूँ तो ये किसकी उपजाति है, ये तो मैंने बोल दिया कि उपजाति ये है आपकी भोटिया जनजाति की उपजाति है, ठीक है, ये है आपकी भोटिया जनजाति, ठीक है, भोटिया जनजाति उपजाति है आपकी जाड़ जनजाति। और ये जाड़ जो जनजाति है ये उत्तरकाशी के जादू गांव में रहती है। अधिकतर यहाँ पे जादू गांव है उत्तरकाशी में, तो यहाँ पे अधिकतर ये पाई जाती है। ये जो जाड़ उपजाति है ये लोग अपने आप को जनक वन, वंशज मानते हैं, ठीक है, यानी कि ये लोग कहते हैं कि हम लोग जनक वंश के हैं। और इसमें ही देखिए आपका जो जाड़ उपजाति है इसमें ही जो बौद्ध धर्म वाले होते हैं वो उसमें जो ब्राह्मण कार्य करता है, बौद्ध धर्म में जो ब्राह्मण कार्य करता है उनको वहाँ पे उनको क्या कहा जाता है, उनको कहा जाता है लामा। तो इन चीज़ों को याद रखिएगा, जो ये जाड़ उपजाति है उसमें जो पंडित का कार्य करते हैं यानी कि ब्राह्मण का कार्य करते हैं उनको लामा कहा जाता है। और इनकी बोलचाली भाषा भी पूछी जा सकती है कि जाड़ जो उपजाति है उनकी बोलचाली भाषा क्या है, ये भी क्वेश्चन हो सकता है। तो ये होगा आपका रोमवा। तो याद रखिएगा जो इनकी बोलचाली भाषा है वो है आपकी रोमवा। तो देखिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए यहाँ पे चौमासी बुग्याल किस जनपद में स्थित है, ये आपको बताना है। देखिए जो आपका चौमासी बुग्याल है वो है आपका चमोली जनपद में, ठीक है, चमोली जनपद इसका राइट आंसर होगा। चमोली जनपद में ही आपका चौमासी बुग्याल, ठीक है। अब देखिए आज चमोली जनपद में आपको ये मैप के द्वारा समझा देता हूँ अपनी इस वीडियो पे। देखिए यहाँ पे यहाँ पे ये है आपका चमोली जनपद, ठीक है। चमोली जनपद में ही आपका चौमासी बुग्याल स्थित है। अगर चमोली जनपद की बात करूँ तो देखिए चमोली जो जनपद है इसको जनपद बनाया गया था आपका 24 फरवरी 1960 को इसको जनपद बनाया गया था चमोली जनपद को, ठीक है। चमोली को चमोली जनपद बनाया गया। अगर चमोली जनपद के मुख्यालय की बात करी जाए तो इसका जो मुख्यालय है वो है आपका गोपेश्वर, ठीक है। तो इसका जो मुख्यालय है वो है आपका गोपेश्वर। और यहीं पे देखिए आपका गोपे गोपेश्वर मंदिर भी है चमोली जनपद में ही, जिसकी जो स्थापना करी गई थी, जिसको बनाया गया था, वो बनाया गया था आपका विदिशा के जो नागवंशी राजा थे गणपति नाथ, तो इनके द्वारा बनाया गया था गोपेश्वर मंदिर, जो कि रुद्र सॉरी जो जो कि चमोली जनपद में स्थित है। और रुद्र ये जो आपका गोपेश्वर मंदिर है जो जम्मू चमोली जनपद में है, इसका पुराना नाम भी पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा जो आपका गोपेश्वर मंदिर है उसका पुराना नाम है आपका रुद्र महालय। रुद्र महालय काफ़ी इंपॉर्टेंट है आने वाले जो पेपर होने वाले हैं आप सभी लोगों के, तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा। चमोली जनपद में ही आपका एक और मेला लगता है जिसे कहा जाता है आपका हरियाली पूरा मेला, ये भी आपका चमोली जनपद में ही लगता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक कमेटी की स्थापना करी गई थी, वो करी गई थी आपकी 1942 में। देखिए 1942 में आपका आत्मरक्षा जो कमेटी है उसकी स्थापना करी गई थी, जिसके अध्यक्ष थे आपके कृपाराम मिश्र। याद रखिएगा इनका नाम, ठीक है, पूछा जा सकता है कृपाराम मिश्र किस कमेटी के अध्यक्ष थे, तो आपको याद रखना है ये थे आपके आत्मरक्षा कमेटी के, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, गौरा देवी के पति का क्या नाम था? यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इससे पहले जो आपका हाई कोर्ट का पेपर हुआ था उसमें आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि श्रीदेव सुमन की पत्नी का नाम, तो आने वाले टाइम पे यहाँ पे गौरा देवी जो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, तो यहाँ पे इनका भी पति का नाम पूछा जा सकता है। तो देखिए जो इनके पति का नाम था वो था आपका मेहरबान, ठीक है, मेहरबान सिंह था इनके पति का नाम गौरा देवी के, ठीक है। तो इनको याद रखिएगा मेहरबान सिंह, ठीक है, मेहरबान सिंह था आपके गौरा देवी के पति का नाम, ठीक है। तो देखिए आपकी जो गौरा देवी हैं ये आपके चिपको आंदोलन से संबंधित महिला हैं और इन्होंने ही इस आंदोलन का आंदोलन का सूत्रधार किया था, ठीक है। अगर मैं देखिए गौरा देवी जी की बात करूं तो इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था आपका 1925 में हुआ था टिहरी में, ठीक है, टिहरी में लाटा गांव कहता है, वहां पे हुआ था इनका जन्म आपके गौरा देवी का। तो देखिए इनके साथ हुआ क्या था कि जब ये 12 वर्ष की थी, मात्र 12 वर्ष की थी, तब इनकी इनका विवाह कर दिया गया था आपका मेहरबान सिंह के द्वारा के साथ इनका विवाह कर दिया गया था। और उसके बाद देखिए 12 वर्ष में जब इनकी शादी हुई, उसी के तत्पश्चात 8 वर्ष बाद इनके जो पति हैं उनका स्वर्गवास हो गया था, यानी कि वो मर गए थे। उसके बाद जाके इन्होंने काफ़ी हमारे उत्तराखंड के लिए, पूरे देश के लिए और वनों के लिए इन्होंने काफ़ी काम किया। इनके द्वारा चिपको आंदोलन चलाया गया, इनके सूत्रधार महिला भी कहा जाता है इनको, ठीक है। और इसी के चलते हुए देखिए इनको 1986 में, याद रखिएगा सन उन्नीस सौ छियासी में इनको प्रथम वृक्ष मित्र पुरस्कार भी दिया गया, ठीक है। प्रथम वृक्ष मित्र पुरस्कार किसको दिया गया था? गौरा देवी जी को दिया गया था। कब दिया गया था? 1986 में। ये चीज आपको याद रखी, रखनी है। उसके बाद देखिए इनकी मृत्यु हो गई थी, ये हुई थी आपकी 4 जुलाई 1991 में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। इन चीज़ों का याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे देखिए, अगला है आपका देखिए कुरु जोगी हास्य नृत्य किस उत्सव में होता है, ठीक है। कुरु जोगी हास्य नृत्य जो उत्सव होता है किस उत्सव में होता है ये आपको बताना है। तो ये होता है आपका रम्माण, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट उत्सव है जिसको हमारे यूनेस-, यूनेस्को द्वारा या आपका सांस्कृतिक धरोहर भी घोषित किया जा चुका है, ठीक है। तो आगे बात करते हैं रम्माण उत्सव की। देखिए कुरु जोगी जो हास्य नृत्य होता है ये आपका रम्माण उत्सव में होता है। ये जो रम्माण उत्सव है ये आपका चमोली जनपद में मनाया जाता है, ठीक है। इसका जो मेन, अ, केंद्र है या सेंटर पॉइंट है ये है आपका चमोली डिस्ट्रिक्ट। तो देखिए चमोली डिस्ट्रिक्ट के जोशीमठ विकास खंड में पैन खंड पट्टी पड़ती है। तो यहाँ पे इस पट्टी के अंतर्गत जितने भी गांव आते हैं वहां पे ये जो रम्माण उत्सव है ये उत्सव मनाया जाता है। प्रति वर्ष देखिए अप्रैल के मास में मनाया जाता है, ठीक है। प्रति वर्ष, इस बार तो देखिए लॉकडाउन चला था तो इस बार मनाया नहीं गया उतना, तो ये प्रति वर्ष अप्रैल के महीने में मनाया जाता है रम्माण उत्सव, याद रखिएगा। जो देखिए जो आपका रम्माण उत्सव है ये रामायण से जुड़े प्रसंग के कारण इसको रम्माण कहा गया है। इस जो उत्सव है इसमें सबसे ज़्यादा जो रोल प्ले होता है वहाँ पे रामायण से संबंधित होता है, तो इसी के चलते इसको क्या नाम दिया गया है, रम्माण नाम दिया गया है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए आपसे मैंने बोला था कि आज की मैं आज से जितनी भी वीडियोस लेके आऊँगा उन वीडियोस में आप सभी से एक ना एक क्वेश्चंस पूछूंगा जो थोड़ा सा कॉम्पिटेटिव होगा और आपके जो आने वाले क्वेश्चन एग्जाम है उसमें आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, तो वो क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा। तो आज का क्वेश्चन है आपका यहाँ पे देखिए, आज का जो आपका क्वेश्चन है कि आपको ये बताना है कि जो रम्माण उत्सव है उसको यूनेस्को द्वारा कब सांस्कृतिक धरोहर घोषित किया गया। आपको डेट विथ सन आपको यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है, और अपना स्कोर भी नीचे कमेंट करना है कि आपने कितना स्कोर किया, ठीक है। बाकी देखिए आने वाले टाइम पे जो हम पर डे एक सवाल पूछेंगे उसका आंसर जो सबसे पहले बताएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर उसका आंसर दे देगा और यहाँ पे उसका आंसर दे देगा, तो उसको हमारी तरफ से गिव वे भी दिया जाएगा। तो आने आने वाले टाइम पर हम ये सारी व्यवस्था करने वाले हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ बने रहिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके और उसको लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। तो देखिए ये तो था, मैंने आपको बताया था रम्माण उत्सव के बारे में, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े थे। देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे गौचर का विकास मेला, ठीक है, यहाँ पे याद रखिएगा, यहाँ पे गौचर का जो विकास मेला है वो किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी आने वाले जो एग्जाम है। तो देखिए जो आपका गौचर का विकास मेला था वो स्टार्ट किया था आपका कमिश्नर बर्नेंडी के द्वारा, ठीक है। कमिश्नर बर्नेंडी थे, उनके द्वारा ये जो गौचर विकास मेला है उन्हीं के द्वारा स्टार्ट किया गया था। देखिए जो आपका गौचर मेला, गौचर मेला है ये मनाया जाता है, ये भी आपका चमोली जनपद में मनाया जाता है, ठीक है। चमोली जनपद के बारे में मैंने अभी आपको मैप के द्वारा सारा चीज़ समझाई दिया है, ठीक है। ये चमोली जनपद में मनाया जाता है। लगभग जो ये मेला होता है विकास मेला, लगभग 7 से 8 दिनों तक ये मेला चलता है, ठीक है। इसके बाद आप सभी लोगों को एक और बात याद रखना है, जो गौचर का विकास मेला स्टार्ट हुआ था वो किस वर्ष हुआ था, वो हुआ था, हुआ था आपका 1943 में ये स्टार्ट हुआ था गौचर का विकास मेला, ठीक है। उसके बाद देखिए गौचर में ही आ, उत्तराखंड का, ठीक है, हवाई अड्डा भी स्थित है गौचर में, वो भी आपका चमोली जनपद में पड़ता है, ठीक है। तो इन चीज़ों का याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें। उसके बाद बात करते हैं आप यहाँ पे देखिए उमाकर्ण महोत्सव किस जनपद में मनाया जाता है, ठीक है। तो देखिए जो आपका उमाकर्ण महोत्सव है ये भी आपका चमोली जनपद में बनाया जाता है। काफ़ी सारी चीज़ें, काफ़ी सारी नई बातें चमोली डिस्ट्रिक्ट के बारे में आज हम पढ़ रहे हैं। देखिए यहाँ पे उमाकर्ण महोत्सव जो है, क्योंकि देखिए आपको पता ही है उत्तराखंड में जो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग है वो ऐसे क्वेश्चन पूछता है जिससे कि सारे जो भी अभ्यर्थी हैं उनके दिमाग हिल जाते हैं कि पता नहीं ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया। तो आपको ये सारे क्वेश्चंस हम अपनी वीडियोस पे कवर करवा रहे हैं, आपको हमारी सारी वीडियोस पे नए क्वेश्चंस ही मिलेंगे। तो आपको ये बताना है कि उमाकर्ण जो महोत्सव है वो किस जनपद में बना, मनाया जाता है। तो मैंने आपको बताया ये भी आपका चमोली जनपद में मनाया जाता है, ठीक है। तो इन चीज़ों को याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे गुघाल मेला का आयोजन किस जनपद में होता है, ठीक है। एक गुघाल मेला भी होता है, तो इसका जो आयोजन होता है किस जनपद में होता है ये आपको बताना है। तो देखिए इसका जो जन आयोजन होता है वो तो होता है आपका हरिद्वार जनपद। देखिए हरिद्वार जनपद के यहाँ पे ज्वालापुर, वहाँ पे एक जगह है ज्वालापुर। तो देखिए ज्वालापुर जगह पे यहाँ पे आपका गुघाल मेला का आयोजन किया जाता है। अब बात कर लेते हैं हरिद्वार के बारे में, आपको मैप के द्वारा मैं बिल्कुल समझाऊंगा यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से, ताकि आपके माइंड पे सेटअप रह जाए, ठीक है। देखिए ये है आपका हरिद्वार जनपद। हरिद्वार जो जनपद है आपको सभी को पता होगा, जिनको नहीं पता है वो लोगों को अब पता हो जाएगा। जो हरिद्वार है वो आपके विल्व और नील पर्वत पर्वत के मध्य गंगा नदी के किनारे पे स्थित है, ठीक है। अगर इसको जनपद बनाने की बात करी जाए तो देखिए इसको बनाया गया था 28 दिसंबर 1988 को इसको जनपद बनाया गया। देखिए जब इसको जनपद बनाया तो इसको उस टाइम पे सहारनपुर मंडल, उस टाइम पे मंडल होता था, सहारनपुर मंडल पे इसको सम्मिलित कर दिया गया था 1988 में ही जनपद बनाने के बाद, ठीक है। लेकिन जैसी राज्य का गठन हुआ हमारा 2000 में, तो उसके बाद से इसको वहाँ पे गढ़वाल मंडल में शामिल कर दिया गया था, ठीक है। सहारनपुर मंडल से स्थानांतरित करके इसको गढ़वाल मंडल में शामिल कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद देखिए जो आपका हरिद्वार जनपद है, ये हरिद्वार जनपद है, वहीं पे आपकी देखिए राज्य की सबसे पुरानी नहर है, जिसको आपको ऊपरी गंगा नहर कहा जाता है। देखिए इसका जो निर्माण कराया गया था वो कराया गया था 1842 से लेकर अठारह तक इसका निर्माण कराया गया था, ठीक है। और किसके नेतृत्व में कराया गया था ये भी सवाल पूछा जा सकता है। तो ये कराया गया था आपका कर्नल पी कार्टले, ठीक है। कार्टले नाम याद रखिएगा, कर्नल पी कार्टले के नेतृत्व में आपका ऊपरी जो गंगा नहर है उसका निर्माण कराया गया था। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है आपके यहाँ पे, नंदी कुंड किस जनपद में स्थित है? ठीक है, याद आपको बताना है नंदी कुंड किस जनपद में स्थित है। तो देखिए ये है आपका रुद्रप्रयाग, ठीक है, रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है आपका नंदी कुंड। देखिए जो आपका ये नंदी कुंड है ये आपका रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है। जो रुद्रप्रयाग जनपद है ये पंच प्रयागों में से एक है, आप सभी को पता ही होगा। और मैंने आप सभी लोगों से, चलो आपको मैं मैप के द्वारा समझाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका जो रुद्रप्रयाग जनपद है ये ये है आपका पंचप्रयागों में से एक है। यहाँ पे यहाँ पे भी दो नदियाँ मिलती है, एक है आपका अलकनंदा नदी और दूसरा आपका मंदाकिनी नदी, <clears throat> ठीक है। देखिए यहाँ पे अलकनंदा और मंदाक नदी मंदाकिनी नदी का संगम होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था यहाँ पे नंदी कुंड है, ठीक है। जो नंदी कुंड है देखिए ये है आपका ठंडे पानी का, ठीक है, ठंडे पानी का कुंड है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो उत्तराखंड में पाए जाते हैं दो प्रकार के कुंड पाए जाते हैं, या तो गर्म पानी के कुंड होते हैं या फिर ठंडे पानी के कुंड होते हैं। लेकिन जो आपका यहाँ पे पूछा जा सकता है कि नंदी जो कुंड है वो किस प्रकार का कुंड है, तो ये आपको याद रखना है। जो नंदी कुंड है वो ठंडे पानी का कुंड है। और मैं आपको रुद्रप्रयाग जनपद के बारे में बता रहा था, यह है आपका अलकनंदा और मंदाकिनी नदी के संगम पे। यहाँ पे दो नदियों का संगम होता है, एक अलकनंदा और एक मंदाकिनी नदी। उसके बाद देखिए रुद्रप्रयाग जनपद का प्राचीन नाम कभी पूछ लिया जाए आपसे तो आपको लिख के आना है, वो है आपका रुद्रावत या फिर पुनाड़। ये दो नाम इसके प्राचीन नाम है आपका रुद्रप्रयाग जनपद के। और रुद्रप्रयाग जनपद कब जनपद बनाया गया ये भी पूछा जा सकता है। ये बनाया गया था आपका देखिए 18 सितंबर 1997, यानी कि उन्नीस सौ सत्तानबे में इसको जनपद बनाया गया। देखिए आपसे अगर सवाल पूछेगा ना तो सवाल इस टाइप से आएंगे, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट दे देगा, यहाँ पे सन दे देगा, तो आपको मिलान करना होगा, तो यही एक नंबर का होगा। देखिए आप हमारी वीडियो देखते रहेंगे तो आपको ये सब माइंड पे छप जाएगा। तो आपको देखिए मेरिट के लिए एक नंबर भी काफ़ी होता है, तो आपको हर एक नंबर की वैल्यू समझनी है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपने आपको याद रखना है। जो आपका रुद्रप्रयाग जनपद है उसकी जो जनपद बना था वो बना था आपका 18 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानबे में। और आप यहाँ पे देख रहे होंगे यहाँ पे ये जो रुद्रप्रयाग जनपद है, ठीक है, ये तीन जनपदों से मिलके बना हुआ है। सबसे पहले कुछ भाग टिहरी से लिया गया है, ठीक है, कुछ भाग इसका पौड़ी गढ़वाल से लिया गया है और कुछ भाग इसका चमोली से लिया गया है। तो पूछा यह भी जा सकता है कि रुद्रप्रयाग जनपद किन किन जनपदों से मिलकर बना हुआ है, तो चार ऑप्शन दे देगा और एक हाँ, एक ऑप्शन सही होगा। तो आपको ये याद रखना है कि तीन जनपदों से मिलकर बना हुआ है रुद्रप्रयाग जनपद, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो आपका रुद्रप्रयाग जनपद है, यहाँ पे आपका चौपता बुग्याल भी है, ठीक है, बदानी ताल भी है यहाँ पे, बर्मी बुग्याल भी है आपका यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारे जो चीज़ें हैं ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपको एक क्वेश्चन के साथ साथ अनेक क्वेश्चन आपको याद हो जाएं, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट आने वाला है, दस की वृद्धि की दृष्टि से राज्य का चौथा सबसे बड़ा जिला कौन सा है, दस की वृद्धि के अनुसार, ठीक है। तो देखिए अगर हम बात करें कि दस की, चलो पहले इसका आंसर देख लेते हैं। देखिए आपका जो दस की वृद्धि है उसके हिसाब से दृष्टि से राज्य का सबसे, राज्य का चौथा बड़ा जो जिला है वह है आपका नैनीताल, ठीक है। याद रखना आपको नैनीताल यहाँ का सबसे बड़ा जिला है दस की वृद्धि के अनुसार, ठीक है। तो आपको याद रखना है, अगर दस, दस, दस की जो वृद्धि है उसमें देश का स्थान देखें तो स्थान भी पूछा जा सकता है कि दस की वृद्धि के हिसाब से देश में उत्तराखंड का स्थान कौन सा है, तो याद रखिए वो है आपका सत्तरवां स्थान है, ठीक है। उसके बाद देखिए जैसे कि मैंने आपको सभी को बताया कि जो दस की वृद्धि है उसमें से सबसे पहला, सबसे ज़्यादा जहाँ पे दस की वृद्धि है उसका सबसे पहला जिला जो आता है वो आता है उसका उधम सिंह नगर, ठीक है। दूसरा जिला आता है आपका हरिद्वार, तीसरा आपका आता है देहरादून और चौथा आपको मैंने बता दिया नैनीताल, ठीक है। ये चार जिलों को आप याद रखिए रख लीजिएगा। दस की वृद्धि के हिसाब से सबसे बड़ा जिला है आपका उधम सिंह नगर, उसके बाद हरिद्वार, देहरादून और नैनीताल। तो आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है। उसी के साथ साथ इंपॉर्टेंट ये भी है कि जो हमारे ही उत्तराखंड राज्य में दो जिले ऐसे भी हैं जिनकी जो दस की जो वृद्धि दर है वो ऋणात्मक है, तो याद रखिए नेगेटिव है। तो एक तो है आपका कुमाऊं मंडल में जो कि है आपका अल्मोड़ा, और एक है आपका गढ़वाल मंडल में जो कि है आपका पौड़ी, ठीक है। तो अल्मोड़ा और पौड़ी ये दो जिलों को भी आपको याद रखना है जहां पर जो दस की वृद्धि दर है वो है आपकी ऋणात्मक, ठीक है। तो इन चीज़ों का याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका यहाँ पे है, देखिए आपका रानी पर्वत किस जनपद में स्थित है आपको बताना है। देखिए जो आपका जो रानी पर्वत है वो है आपका अल्मोड़ा जनपद में, ठीक है। याद रखिएगा आप, अल्मोड़ा जनपद में स्थित है आपका रानी पर्वत। तो देखिए जो आपका अल्मोड़ा जनपद के बारे में भी आपको बता देता हूँ। अल्मोड़ा जनपद यहाँ पे ये आ गया आपका अल्मोड़ा जनपद। देखिए जो आपका अल्मोड़ा जनपद है, यहाँ पे अल्मोड़ा जनपद आपका कोसी और सुयाल, यहाँ पे दो नदियाँ मिलती हैं, ठीक है, याद रखिएगा यहाँ पे दो नदियाँ मिलती हैं अल्मोड़ा में, कोसी और सुयाल नदी मिलती नहीं है, हैं एक तरफ आपके कोसी नदी है, एक तरफ आपकी सुयाल नदी है, ठीक है। तो यहाँ पे अल्मोड़ा का ये मैंने आपको थोड़ा सा ढांचा बता दिया है। उसके बाद देखिए इसको जो जनपद बनाया गया था वो बनाया गया था आपका अठारह सौ इक्यानवे में, इसको जन, अल्मोड़ा को जनपद बनाया गया था, ठीक है। अल्मोड़ा में ही आपका देखिए यहाँ पे बिनसर वन्य जीव विहार भी है जिसकी स्थापना करी गई थी आपकी 1988 में, ठीक है, याद रखिएगा इसकी स्थापना बिनसर जो वन्य जीव विहार, वन्य जीव विहार है आपका जो कि अल्मोड़ा में स्थित है, उसकी स्थापना 1988 में करी गई थी। अगर इसका क्षेत्रफल की बात करें तो इसका है आपका सैंतालीस वर्ग किलोमीटर, ठीक है, किलोमीटर स्क्वायर, सैंतालीस किलोमीटर स्क्वायर आपका इसका क्षेत्रफल है, ठीक है। उसका देखिए अल्मोड़ा में जो धातु मिलती है सबसे ज़्यादा वो है आपकी चांदी, चांदी सबसे ज़्यादा यहाँ पे मिल, पर्याप्त प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको याद रखना है।
ठीक है, तो बढ़ते हैं आपके अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे ये छिपलाकोट बुग्याल किस जनपद में स्थित है? तो आपको बताना है छिपलाकोट बुग्याल। तो देखिए आपका जो छिपलाकोट बुग्याल है वो है आपका पिथौरागढ़ जनपद में। ठीक है, पिथौरागढ़ जो जनपद है तो पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है आपका छिपलाकोट बुग्याल। ठीक है, पिथौरागढ़ जनपद के भी बारे में जान लेते हैं ताकि आपके सारी चीज़ें समझ में आ जाएं। देखिए ये है आपका पिथौरागढ़ जिला, ये आपका सब उत्तराखंड राज्य का पूर्वी जिला भी माना जाता है, पूर्वी जिला भी कहा जाता है इसे। अगर आप मैप देखेंगे ये होगा ईस्ट वेस्ट और नॉर्थ और साउथ। ठीक है, आपका कभी पूछा भी जा सकता है कि उत्तराखंड राज्य का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है, तो ये होगा आपका पिथौरागढ़। ठीक है, सबसे पूर्वी जिला पिथौरागढ़ को कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद देखिए अगर पिथौरागढ़ जनपद की बात करी जाए, इसकी सबसे पहले जनपद, इसको जनपद कब बनाया गया, तो देखिए इसको जनपद बनाया गया था 24 फरवरी 1960 में। ठीक है, 24 फरवरी 1960 में इसको जनपद बनाया गया था। अल्मोड़ा से अलग किया गया था, पहले ये अल्मोड़ा का ही पार्ट था इतना, तो अल्मोड़ा से अलग करके इसको बनाया गया पिथौरागढ़ जनपद को। ठीक है, इसको देखिए जो आपका ये पिथौरागढ़ है इसको छोटा कश्मीर भी कहा जाता है। ठीक है, छोटा कश्मीर, छोटा कश्मीर किसा कहा जाता है ये भी सवाल पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है जो छोटा कश्मीर कहा जाता है वो कहा जाता है आपको पिथौरागढ़ को। और यहीं पे देखिए आपका सिमलगढ़ का किला भी है, पूछा जा सकता है सिमलगढ़ का किला कहाँ पर स्थित है, तो सिमलगढ़ का जो किला है वो पिथौरागढ़ में स्थित है। इसको वहाँ पे लंदन फोर्ट भी कहा जाता है, जो बनाया गया, गया था किसके द्वारा, गोरखों के द्वारा। ठीक है, गोरखों के द्वारा बनाया गया था आपका सिमलगढ़ का किला। ठीक है, अगर यहाँ पे जो आपका पिथौरागढ़ है, अगर इसके यहाँ पे कुल क्षेत्रफल की बात करें तो देखिए यहाँ का जो कुल क्षेत्रफल है वो है आपका 7090 किलोमीटर स्क्वायर यहाँ का क्षेत्रफल है पिथौरागढ़ जनपद का। यहीं पे देखिए पिथौरागढ़ जनपद में बुग्याल भी पाए जाते हैं। देखिए यहाँ पे आपका लड़ी पांगती बुग्याल भी है, और जैसे कि मैंने अभी अल्मोड़ा में आपको वहाँ पे बिनसर वन्य जीव विहार बताया, तो यहाँ पे देखिए पिथौरागढ़ में जनपद में भी वन्य जीव विहार है जिसका नाम है आपका अस्कोट वन्य जीव विहार। देखिए अस्कोट वन्य जीव विहार है, इसकी स्थापना की बात करूँ तो देखिए जो आपका अस्कोट वन्य जीव विहार है, अस्कोट, तो देखिए अस्कोट वन्यजीव विहार की जो स्थापना करी गई थी वो करी गई थी आपके 1986 में। अगर इसके कुल क्षेत्रफल की बात करूं तो अस्कोट वन्यजीव विहार की, तो वो है आपका 600 किलोमीटर स्क्वायर। ठीक है, और जो आपका अस्कोट वन्यजीव विहार है वो किस लिए प्रसिद्ध है, वो वहाँ पे कस्तूरी मृग के लिए प्रसिद्ध है। तो पूछा जा सकता है कि कस्तूरी मृग के लिए कौन सा वन्यजीव विहार प्रसिद्ध है, तो आपका आंसर होना चाहिए अस्कोट वन्यजीव विहार। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, अगला क्वेश्चन है आपका देखिए यहाँ पे मानेश्वर का मेला किस जनपद में लगता है। कई बार पूछा जा चुका है आयोग के द्वारा और आगे भी पूछे जाने की संभावना पूरी पूरी बनती है। ठीक है, आयोग के द्वारा। देखिए जो आपका मानेश्वर का जो मेला लगता है वो लगता है आपका चंपावत डिस्ट्रिक्ट में, चंपावत चंपावत डिस्ट्रिक्ट में आपका यहाँ पे मानेश्वर का मेला लगता है। अगर आप मैप में देख पा रहे हैं यह है आपका चंपावत, चंपावत जिले में ही आपका मानेश्वर का मेला लगता है। जो चंपावत जनपद है इसको देखिए पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में जिला बनाया गया था, 15 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में जिला बनाया गया। देखिए चंपावत की अगर कभी स्थापना की बात आती है तो कहा यह जाता है कि इसकी जो स्थापना करी गई थी वो कुमाऊं के चंद जो राजवंश थे उसके प्रथम राजा सोमचंद के द्वारा इसकी जो स्थापना करी गई थी। और यहीं पे देखिए आपका, जैसे कि यहाँ पे मैंने पिथौरागढ़ में अभी अभी आपको सिमलगढ़ का किला बताया, बताया था, चंपावत में ही भी यहाँ पे आपका राजबुंगा का किला है, ठीक है, राजबुंगा का किला है आपका, ठीक है। और वैसे ही चंपावत डिस्ट्रिक्ट में आपका एक लोहाघाट ब्लॉक पड़ता है आपका, लोहाघाट। देखिए लोहाघाट में आपका है आपका बाणासुर का किला। देखिए जो किले हैं आपको पता होना चाहिए कि कौन सा किला कहाँ पे है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया लोहाघाट में आपका बाणासुर का किला है और यहाँ पे जो आपका राजबुंगा का किला है आपका चंपावत जनपद में। और चंपावत का प्राचीन नाम भी पूछा पूछा जा सकता है, तो इसका जो नाम है वो कुमू है किसे यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो मेला लगता है आपका मानेश्वर का मेला, ये लगता है आपका, या इस मेले में अधिकतर जो प्रसिद्धि प्रसिद्ध चीज़ है यहाँ पे वो है आपके यहाँ पे दुधारू पशुओं की पूजा करना, ठीक है। इस मेले में होता ही यही है कि मानेश्वर के मेले में जो यहाँ के दुधारू जो दूध देने वाले पशु होते हैं वहाँ पे इनकी पूजा करी जाती है, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका अगर मैं चंपावत जिले की बात बताऊं तो देखिए आपका जो चंपावत जनपद है यहीं पे आपका श्यामला ताल भी है, ठीक है, श्यामला ताल है जिस पे आपका सफेद रंग के कमल खिलते हैं। पूछा देखिए उत्तराखंड का जो सिलेबस है अधिकतर होता है कि क्वेश्चन हम सभी को पता होता है, लेकिन तोड़ मरोड़ के ऐसा आयोग द्वारा पूछा जाता है कि हम भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आप सभी लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि जो सफ़ेद रंग के जो कमल खिलते हैं वो श्याम ताल पे खिलते हैं, जो कि आपके चंपावत जनपद में है। यहीं पे देखिए आपका लापसा दर्रा भी है, लापसा दर्रा। देखिए जो आपका लापसा दर्रा है, देखिए दर्रे दो जनपदों के दो क्षेत्रों को जोड़ते हैं, तो ये जो लापसा दर्रा है ये जोड़ता है आपका चंपावत और पिथौरागढ़ जनपद को जोड़ता है, और चंपावत जनपद में ही आपका एक हथिया नौला भी है, ठीक है, एक हथिया नौला। तो आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है। देखिए एक क्वेश्चन के साथ इतने सारे क्वेश्चन आप याद रखेंगे तो ही आप एक अच्छा स्कोर कर पाएंगे, मेरिट पे आ पाएंगे। तो इन सारी चीज़ों को आपको याद रखना है। तो देखिए अगर, अगर आपने अभी तक भी अभी हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसको प्लीज़ लाइक करते रहिएगा, लाइक ज़रूर बढ़ाइएगा हमारी इस वीडियो के। सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब बढ़ाइएगा। देखिए इतनी मेहनत करनी पड़ती है आप सभी लोगों के लिए ताकि आप सभी लोग अपना जो एग्ज़ाम है वो क्रैक कर सकें, ठीक है। तो देखिए अभी तक मैंने मानेश्वर के बारे में बताया, अगला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका काफल का वैज्ञानिक नाम, ठीक है, हो सकता है पूछा जा सकता है काफल का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो देखिए आपका जो काफल का वैज्ञानिक नाम है वो है आपका मायरिका मैगी, ठीक है, मायरिका, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ताकि आपको समझ में आ जाए, मायरिका मैगी, ठीक है, आपको याद रखना है मायरिका मैगी किसका नाम है, ये आपका काफल का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। तो प्रसिद्ध फल है आपका ये काफल, जो कि आपका मार्च अप्रैल के टाइम पे पकता है, आजकल के टाइम पे आता है काफल, तो इन चीज़ को आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए यहाँ पे उत्तराखंड में कौन सा नृत्य असम के बिहू और गुजरात के गरबा नृत्य के समान है? काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। उत्तराखंड का वो नृत्य बताना है आप सभी लोगों को जो कि असम की बिहू और गुजरात के गरबा नृत्य के समान है। तो देखिए ये है आपका चौफुला नृत्य, ठीक है। कौन सा नृत्य है? चौफुला। देखिए ये चौफुला जो नृत्य है इसके पीछे भी बहुत बड़ा कारण है, चौफुला नृत्य क्यों कहा जाता है, ये सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। देखिए चौका मतलब होता है आपका चारों ओर, फूला मतलब फूल या फिर प्रसन्न होना, प्रसन्न होना, प्रसन्न होना, तो ये चौफुला कहा जाता है। देखिए इसका जो केंद्र माना जाता है, चौफुला नृत्य का जो केंद्र माना जाता है वो माना जाता है आपका गढ़वाल, ठीक है, गढ़वाल मंडल माना जाता है, अधिकतर गढ़वाल मंडल में ही चौफुला नृत्य किया जाता है, ठीक है। इसके पीछे की एक हिस्ट्री, एक कहानी है जो कि मैं आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ। देखिए कहा यह जाता है देखिए कि जब पार्वती ने शिव को प्रसन्न करने के लिए एक पर्वत श्रृंखला पर, एक पर्वत श्रृंखला पर चौफुला बनाकर नृत्य करना स्टार्ट किया, तो जब उन्होंने नृत्य किया तो वो जहाँ पर उन्होंने नृत्य किया तो उसके चारों ओर क्या हो गए कि फूल खिल गए थे, ठीक है। तो उससे प्रसन्न होकर शिवजी ने पार्वती से विवाह कर लिया कर लिया था, तो इसी कारण इसको चौफुला नृत्य कहा गया है। तो ये एक, एक स्टोरी थी, मैंने कहीं पढ़ी थी, सोचा आप सभी लोगों के सामने शेयर कर लूँ, ठीक है। तो इन चीज़ को आप याद रखना, क्योंकि देखिए जब आपको स्टोरी पता होती है तो आपके माइंड कभी भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपका माइंड बिल्कुल क्लिक कर लेता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे चंबा का पुराना नाम क्या है, ठीक है, आपको बताना है चंबा का पुराना नाम। तो देखिए आपका जो चंबा है वो उसका नाम पुराना नाम है आपका चमुआ, ठीक है। देखिए चंबा आपका टिहरी जनपद में पड़ता है, तो ये आपको याद होना चाहिए। जो चंबा का पुराना नाम है उसका नाम है आपका चमुआ, चंबा का पुराना नाम। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे मौलाराम के पुत्रों का आ, का नाम था, मौलाराम के पुत्रों का नाम आपको बताना है। देखिए मौलाराम से कुछ ज़्यादा ही प्यार है आप हमारे यूके ट्रिपल एस सी को कुछ ज़्यादा ही क्वेश्चन पूछता है, तो देखिए आपको इसके पुत्रों का नाम भी बता देता हूँ। देखिए आपका जो मौलाराम है इनके जो पुत्रों का नाम है वो है आपका ज्वालाराम और शिवराम, ठीक है। ये दो नाम है आपका ज्वालाराम और शिवराम, ये दो इनके पुत्र थे मौलाराम के, ठीक है। तो याद रखिएगा। देखिए जो मौलाराम की के बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए जो मौलाराम के वंशज हैं वो सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में, ठीक है, सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में दिल्ली से श्रीनगर यानी कि पौड़ी में आए थे, ठीक है। उसके बाद देखिए यहीं पे सत्रह सौ तैंतालीस में जब ये दिल्ली से श्रीनगर आ चुके थे तभी 1743 में मौलाराम जी का जन्म हुआ, ठीक है। उसके बाद इनके चित्रकारी गुरु का नाम पूछा जाता है जो था आपका गुरु राम सिंह। इनके चित्रकारी गुरु का नाम याद रखिएगा, इनके चित्रकारी गुरु का नाम था मौलाराम जी के चित्रकारी गुरु का नाम था गुरु राम सिंह, ठीक है। उसके बाद देखिए जो मौलाराम थे काफ़ी विद्वान थे, इनको हिंदी हो गया, फारसी हो गया, संस्कृत हो गया, इन बहुत सारी जो भाषाएं थी उनके बारे में इनको जानकारी थी। उसके साथ साथ ये बहुत अच्छे चित्रकार भी थे, इनके द्वारा बहुत इसके साथ साथ चित्रकार के साथ साथ ये रचनाकार भी थे। इनके द्वारा देखिए गढ़ राजवंशी जो ब्रज भाषा में श्रेष्ठ रचना है इन्हीं के द्वारा लिखी गई है। और जो आपके मौलाराम है इनके जो चित्र हैं इनको प्रसिद्धि दिलाने का जो कार्य किया गया था, जो मेन काम किया गया था, वो किया गया था आपका बैरिस्टर मुकुंदी लाल के द्वारा, ठीक है। बैरिस्टर मुकुंदी लाल, इसको आप याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है जो संबंधित है आपका मौलाराम जी से, ठीक है। तो इन चीज़ों को याद रखिएगा। और अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, कुमाऊं का कुंभकर्ण के नाम से प्रसिद्ध है, ठीक है। आपको बताना है कि कुमाऊं के कुंभकर्ण के नाम से कौन प्रसिद्ध है। देखिए जो आपका कुमाऊं का कुंभकर्ण के नाम से जो प्रसिद्ध है वो है आपका कल्याण चंद्र, ठीक है। कौ से कुंभकर्ण, क से कल्याण चंद्र, तो आपको याद रखना है कल्याण चंद्र कुमाऊं का कुंभकर्ण के नाम से प्रसिद्ध थे। देखिए जो कल्याण चंद्र थे वो भीष्मचंद्र के उत्तराधिकारी थे, ठीक है। अब कई लोग ये बोलेंगे कि सर ये जो भीष्मचंद्र है इनके तो ये तो निसंतान थे, इनका पुत्र और कैसे, तो देखिए जो आपका भीष्मचंद्र थे इनके गोद लिया, लिया हुआ पुत्र था आपका कल्याण चंद्र, ठीक है। <clears throat> तो इसको आप याद रखिएगा। और भीष्मचंद के ही द्वारा, ठीक है, भीष्मचंद के ही द्वारा यहाँ पे अल्मोड़ा में एक किला है जिस जो है आपका खगमरा किला, ठीक है। खगमरा किला की स्थापना भी भीष्मचंद के द्वारा ही करी गई थी, ठीक है। इस चीज़ को याद रखिएगा। वीडियो बनाई गई है मेरे द्वारा, खगमरा किले पे जाके रिकॉर्ड करी हुई है। जिन लोगों को नहीं, जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखी है वे लोग खगमरा किला Study with Aim डाल सकते हैं, आप सभी लोगों को खगमरा किला की वीडियो मिल जाएगी और आप अपने स्क्रीन पर खगमरा किला देख सकते हैं। और जल्द ही मैं यहाँ पे नंदा देवी मंदिर और भी बहुत सारे जो मंदिर है उसकी रिकॉर्डेड वीडियो आप सभी लोगों के सामने भी लेके आने वाला हूँ, ताकि आप सभी लोग घर बैठे आपको पता चल सके कि ये मंदिर यहाँ पे है और उस मंदिर के बारे में आपको, उसके प्राचीन महत्व के बारे में आपको उसकी जानकारी मिल सके। पूरी कोशिश करूंगा मैं। तो देखिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखिए, राहुल सांकृत्यायन के बचपन का नाम क्या था, ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। देखिए जो राहुल जो सांकृत्यायन थे इनके जो बचपन का नाम था वो था आपका केदारनाथ पांडे, ठीक है, याद रखिएगा आप, केदारनाथ पांडे थे, केदारनाथ पांडे इनके बचपन का नाम था, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका राहुल सांकृत्यायन के जन्म की बात करें तो देखिए इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था आपका अठारह सौ तिरानबे में हुआ था इनका जन्म। उत्तर प्रदेश में फिलहाल जब वो रहते थे वहां पे इनका जन्म हुआ था। इनके जो पिता का नाम था वो था आपका गोवर्धन पांडे, ठीक है, याद रखिएगा गोवर्धन पांडे इनके पिताजी का नाम था। इनको देखिए जो राहुल सांकृत्यायन है इनको महापंडित की उपाधि भी दी गई थी और इनको देखिए यहाँ पे उन्नीस सौ अट्ठावन में, ठीक है, याद सन याद रखिएगा उन्नीस सौ अट्ठावन में राहुल सांकृत्यायन को सांस्कृतिक अकादमी पुरस्कार भी मिला गया है, ठीक है, उन्नीस सौ अट्ठावन में ये। और उसी के बाद उन्नीस सौ तिरसठ में, याद रखिएगा उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ अट्ठावन में तो इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार, पुरस्कार मिला और उन्नीस सौ तिरसठ में इनको पद्म भूषण पुरस्कार से नवाजित किया गया, ठीक है। तो इन चीज़ों को याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए यहाँ पे वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल किस गांव से है? गांव का नाम पूछा जा सकता है क्योंकि ये हमारे उत्तराखंड से संबंधित हैं। अगर वर्तमान में जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं हमारे अजीत डोभाल जी, तो इनके जो इनका जो जनपद है, गृह जनपद है, वो है आपका पौड़ी जनपद, ठीक है। पौड़ी जनपद के हैं ये और इनके गांव का नाम पूछे, पूछा जाए तो वो है आपका घीड़ी गांव, ठीक है। घीड़ी गांव के रहने वाले हैं ये हमारे जो श्री अजीत डोभाल जी हैं, जो, जो हमारे देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। तो ये हैं आपके घीड़ी गाँव जो कि पौड़ी जनपद में पड़ता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, हेमकुंड साहिब की स्थापना कब करी गई, ठीक है। तो आप सभी को पता ही होगा हेमकुंड साहिब हाँ, सिख संप्रदाय का पवित्र तीर्थ स्थल है, ठीक है। तो इसकी जो स्थापना करी गई थी वो करी गई थी आपकी 1930 में, याद रखिएगा 1930 में आपका हेमकुंड साहिब की स्थापना करी गई। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए आपका अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, भाग कर किस वंश द्वारा लिया जाता था, ठीक है। तो देखिए आपका जो भाग कर लिया लिया जाता था वो चंद वंश के द्वारा लिया जाता था। तो देखिए जो है भाग कर था ये किस पे लगाया जाता था, ये लगाया जाता था आपका घराटों पे। देखिए आप सभी को पता ही होंगे घराट जो कि वर्तमान स्थिति में विलुप्त की स्थिति में पहुंच चुके हैं गांव पे, क्योंकि अब मशीनें आ चुकी हैं गेहूं पीसने की और भी मसाले पीसने की। उससे पहले जब ये मशीनें नहीं थी तो घराटों का प्रयोग किया जाता था जो कि अक्सर नदियों के किनारे, नालों के किनारे बना दिए जाते थे, ये आपके पानी से चलते थे, ठीक है। <coughs> सॉरी। उसके बाद देखिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे देखिए, किस चंद शासक के द्वारा जुआरियों पर कर लगाई कर लगाया गया था, ठीक है। तो ये कर लगाया गया था आपका जगत चंद के द्वारा, ठीक है। जगत चंद के द्वारा ये कर लगाया गया था जुआरियों के द्वारा, ठीक है। देखिए जो जगत चंद है ये इनके ये चंद शासक के, के ऐसे राजा हैं जिनके टाइम को कुमाऊं का स्वर्णकाल कहा जाता है, ठीक है। इनको देखिए जो जगत चंद है इनको दिल्ली से अभयदान प्राप्त था, ठीक है, अभयदान इनको प्राप्त था। और इनकी जो मृत्यु हुई थी, क्योंकि बहुत बार ये पूछा जा चुका है कि वह कौन सा चंद शासक थे जिनकी मृत्यु चेचक के कारण हुई थी, तो वो थे आपके जगत चंद। याद रखिएगा इनकी जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी आपकी चेचक के कारण, ठीक है। इन चीज़ों का याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। इसके बाद देखिए अगला है आपका रुद्रचंद के सेनापति का नाम क्या था, ठीक है। आपको बताना है रुद्रचंद के सेनापति का नाम, तो ये था आपका पुरुषोत्तम पंत, ठीक है। पुरुषोत्तम, ये बड़ा रूह है, पुरुषोत्तम पंत था इनके रुद्रचंद के सेनापति का नाम, ठीक है। देखिए जो रुद्रचंद है ये आपके कल्याण चंद के बाद आए थे, जैसे कि मैंने अभी बताया था सबसे पहले भीष्मचंद आए, ठीक है। भीष्मचंद निसंतान थे तो उनका गोद लिया पुत्र था आपका कल्याण चंद्र, ठीक है। कल्याण चंद के बाद जो उत्तराधिकारी बैठा वो बैठा आपका रुद्रचंद, ठीक है। रुद्रचंद के बाद आपका सॉरी कल्याण चंद के बाद आपके रुद्रचंद बैठे थे शासन पे, ठीक है। देखिए रुद्रचंद के द्वारा ही अल्मोड़ा में मल्ला महल है, ठीक है, एक मल्ला महल है जहाँ पे वर्तमान में तहसील का कार्य किया जाता है। तो यहाँ पे मल्ला महल की भी स्थापना भी रुद्रचंद के द्वारा करी गई थी। अल्मोड़ा जनपद के बारे में डिटेल वीडियो बनाई जा चुकी है हमारे द्वारा Study with Aim के द्वारा। तो आप चाहें तो अल्मोड़ा Study with Aim अगर आप सर्चिंग बार में करेंगे यूट्यूब के तो आपको अल्मोड़ा जनपद के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएंगी, तो आप उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए रुद्रचंद के द्वारा एक बहुत ही अच्छा काम किया गया था। देखिए रुद्रचंद के द्वारा यहाँ पे चौथानी ब्राह्मणों की मंडली बढ़ाई गई बनाई गई थी, ठीक है। तो देखिए चौथानी ब्राह्मण होते क्या थे, देखिए मैं इसके बारे में बता देता हूँ। देखिए जैसे कि आपके गढ़वाल में सरोला ब्राह्मण होते थे, उसी की तरह कुमाऊं पे इन्होंने रुद्रचंद के द्वारा चौथानी ब्राह्मणों की मंडली बनाई थी रुद्रचंद के द्वारा, ठीक है। तो इन चीज़ों को याद रखिएगा। पूछा जा सकता है कि चौथानी जो ब्राह्मण थे उनकी मंडली किस चंद शासक के द्वारा बनाई गई, तो आपको पता होना चाहिए रुद्रचंद के द्वारा, ठीक है। उसका देखिए दो क्वेश्चन और बच चुके हैं। सबसे अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे, किस चंद शासक को धाई माता की बीमारी थी, ठीक है। मैंने पूछ बताया ना आपको, ये जो बीमारियों से क्वेश्चन है वो कई बार पूछे जाते हैं। तो देखिए जो आ, वो चंद शासक बताना है जिसको धाई माता की बीमारी थी, उनका नाम था आपका उद्योत चंद, ठीक है, उद्योत चंद, ठीक है। उद्योत चंद को धाई माता की बीमारी थी, ठीक है। देखिए जो आपका उद्योत उद्योत चंद है, इनको तपस्वी शासक भी कहा जाता है। इन्होंने ही अल्मोड़ा में आपका त्रिपुरी त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर है, आने वाले टाइम पे मैं त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर भी आप सभी को के सामने लेके आऊंगा, ठीक है। तो इनके द्वारा ही त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर भी बनाया गया था, ठीक है। उसके बाद देखिए जो उद्योग चंद है, इनके द्वारा देखिए चंपावत में बालेश्वर मंदिर की नींव भी रखी गई थी, लेकिन पूर्ण किसने किया किया था, चंपावत में जो बालेश्वर का मंदिर है उसका निर्माण पूर्ण विक्रम चंद्र के द्वारा किया गया था, लेकिन नींव की बात आए तो वो इसकी नींव डाली गई थी उद्योग चंद्र के द्वारा, ठीक है। तो इस चीज को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपका देखें यहाँ पे, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, कत्यूरी वंश का सबसे प्रतापी राजा, ठीक है, ये आपको बताना है। देखिए जो आपका कत्यूरी वंश का जो सबसे प्रतापी राजा था उसका नाम है आपका यहाँ पे, यह है आपका ललित सूरदेव, ठीक है, ललित सूरदेव। देखिए ललित सूरदेव यहाँ का सबसे ज्यादा प्रतापी शासक था, ठीक है। देखिए वैसे कत्यूरी शासक जो कत्यूरी वंश है उसका ज्यादा उल्लेख तो नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पे जो जिया रानी की जो लोक गाथाएं जो जागरों में कही जाती हैं उसके एक अनुसार यहाँ पे हु, हुआ क्या था कि उसके जो जागर होता, जिया रानी का जो जिया रानी की जो गाथा है जागरों में कहा कही जाती है, उन्हीं जागरों में इसका वर्णन मिलता है, ठीक है। और उसमें एक ब्रह्म वर्णन एक और मिलता है कि यहाँ का जो पराक्रमी और अत्याचारी जो शासक था, जो कि अंतिम शासक रहा कत्यूरी राजवंश का था, वो कौन था, वो था आपका ब्रह्मदेव, ठीक है। ब्रह्मदेव भी कहा जाता है, ब्रह्मदेव भी कहा जाता है इसको, तो कंफ्यूजन नहीं करना है। हुआ क्या था कि तेरह सौ अट्ठानबे में, ठीक है, तेरह सौ अट्ठानबे में तैमूर लंग ने क्या किया था, हरिद्वार पर आक्रमण किया था, जिसका आ, सामना किसके द्वारा किया गया, किया गया था, कत्यूरी वंश के जो उस टाइम पे शासक था ब्रह्मदेव के द्वारा किया गया था। और उस टाइम पे ये जो ब्रह्मदेव है वो तैमूर लंग के द्वारा मारा गया और वहीं से समाप्त हो गया था आपका कत्यूरी राजवंश, ठीक है। तो इन चीज़ों के बारे में आप, मैंने आपको पूरी जानकारी बताई, ठीक है। इस क्वेश्चन पे देखिए, ये जो मैं सीरीज लेकर आया था ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन रखे गए थे, आपको बताना है कि आपका स्कोर कितना रहा, जरूर कमेंट करिएगा मेरे को कमेंट बॉक्स में। उसके बाद मैंने जो आपसे पूछा कि आपका जो रम्माण उत्सव है उसको यूनेस्को द्वारा कब सांस्कृतिक धरोहर घोषित किया गया था, उसको भी आपको कमेंट करना है, बताना है आपको। और कंपटीशन से डरना नहीं है, बिल्कुल भी नहीं डरना है। देखिए अभी भी जिन लोगों का Kanisht sahayak के लिए नहीं हुआ है, एक और अच्छी अपॉर्चुनिटी है, सात सौ उनपचास के आसपास अराउंड वैकेंसीज है Kanisht sahayak की, तो उस पर आप जरूर तैयारी करिए, ठीक है। और तैयारी करते रहिए, चाहे हमारे यूट्यूब चैनल से चेक करिए, चाहे कहीं से, चाहे सेल्फ स्टडी करिए, लेकिन करिए जरूर। Study with Aim हमेशा आप सभी लोगों के साथ है। आप चाहें तो आपको, अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो आपका कमेंट का जो जवाब है विद इन ट्वेल्व ट्वेल्व आवर या सिक्स आवर के अंतर्गत आपका सारा जवाब आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, उम्मीद मैं यही करता हूं कि आप सभी लोगों को मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी। यदि आप सभी लोगों को मेरी यह वीडियो पसंद आई तो मेरी इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। अभी तक जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है हमारा यूट्यूब चैनल, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सारी चीज़ें आप लोगों के लिए ही आती हैं, तो आप लोगों को जरूर सब्सक्राइब करना चाहिए, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, आने वाले जितने भी पेपर होने वाले हैं आप सभी लोगों को, जितने भी आगामी पेपर होंगे आप सभी लोगों को, लोगों के, तो उन सभी के लिए Study with Aim की ओर से विश you all the best. धन्यवाद।